भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत की सरकार है और गजब इनका हाल है। इतनी बेशर्मी आपने कहाँ देखी होगी। ManAnimalConflict की बात होती है, यानी कि इंसान और वन्य जीव के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट होता है। हम देख रहे हैं पिछले कुछ समय से जंगली जानवर खेतों को नष्ट कर दे रहे हैं। ये देख रहे हैं कि कभी बाघ, कभी गुलदार लोगों के ऊपर अटैक कर रहे हैं, कभी बच्चे को उठा के ले जा रहे हैं, कभी किसी महिला के ऊपर भालू का अटैक हो रहा है, बाघ का अटैक हो रहा है। लेकिन पुष्कर सिंह धामी जी प्रचंड बहुमत की, प्रचंड अहंकारी सरकार के आप भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री, क्योंकि उन पर आपको दया नहीं आती जिन पर हमला हो जाता है। मगर ये बताओ कि आपकी तो डबल इंजन की सरकार है ना। अभी सुना है कि वायनाड में, केरला में जो हाथी का अटैक हुआ, वहां पर भूपेंद्र यादव ने जाकर कह दिया है कि मुआवजा पांच लाख नहीं दस लाख मिलेगा। तो उत्तराखंड की जनता ने क्या पाप किया है? उत्तराखंड की जनता भी समझ ले, केरला में ना तो भाजपा की सरकार है ना भाजपा की सरकार आएगी, मगर वहां पे वायनाड से सांसद है राहुल गांधी जी, आज के हमारे समय के महात्मा राहुल गांधी जी, और इसी कारण से ये वहां पर दे रहे हैं दस लाख का मुआवजा। हमारे उत्तराखंड के लोगों के जीवन का कोई मोल नहीं है, या आपके मुंह में जुबान नहीं है, या जीभ कहीं घूमने गई है? मुख्यमंत्री जी, अगर है तो बताइए कि हमारे यहाँ जो हमले होते हैं उनमें जो घायल होते हैं या जिनकी मृत्यु होती है उनको मुआवजा दिलवाने के लिए अधिक केंद्र से क्या कोशिश की है आपने अब तक, और कितना दिलवाया है मुआवजा? किसके घर गए हैं आप अब तक मिलने के लिए? क्या आपका मंत्री सुबोध उनियाल गया मिलने? क्या आपका स्वास्थ्य मंत्री धन सिंह रावत गया मिलने? और क्या आप इन परिवारों से मिलने गए? मुआवजा दिलवाया, मुआवजा बढ़वाया, केंद्र से कहा या नहीं? जानना चाहती है जनता, दीजिएगा जवाब।